दो बक्रे आज आपको सुनाएंगे दो बक्रो की कहानी एक दिन दो बक्रे एक नदी के संक्रे पुल के बीचो बीच आमने सामने मिले पुल से एक बार में एक ही प्राणी पार हो सकता था दोनों बक्रे चाहते थे कि वह पहले पुल पाल कर ले इसलिए वे एक दूसरे से जगणने लगे वे कुछ देर तक एक दूसरे को धमकी देते रहे फिर आपस में लड़ने लगे लड़ते लड़ते दोनों नदी में गिर गए और डूब कर मर गए बच्चो इससे हमें क्या शिक्षा मिली? हमेश शिक्षा मिले कि क्रोद से हानी होती है इसलिए हमें कभी भी क्रोद नहीं करना चाहिए हमेशा शान्ती से ही काम लेना चाहिए जितना हो सके क्रोद से दूर रहे और हो सके तो शान स्वभाव से ही मामले को सुलजाने की कोशिश करे धन्यवाद